विश्वव्यापी महमारी से निपटने के लिए जहां सरकार से लेकर प्रशासन तक काम कर रहा है तो वही लॉकडाउन के चलते लोग घरों में कैद हो चुके हैं ऐसे में आप घर बैठे कैसे स्वस्थ रह सकते हैं और इस कोरोना वायस संक्रमंट से अपने आपको कैसे बचाव कर सकते हैं जानते हैं योगाचारिय दीपक पांडे के मुताबिक कोरोना वायस संक्रमंट से लडने के लिए लोगों को अपने प्रतिरोधक शमता बढ़ानी पड़ेगी जिसके लिए योग करना बहुत जरूरी है योग के माध्यम से अपने शरीर की बीमारियों को दूर कर सकते हैं और संक्रमन से अपना बचाव कर सकते हैं योगाचार्य के मुताबिक अलोंग विलों सूरिया नमस्कार आसन त्रिकोनासन नौकासन और धनू आसन करके अपने आपको निरोग रह सकते हैं योगाचार्य दीपक जोशी के अनुसार अनुलोंग विलोंग से सामान रूप से होने वाली सर्दी जुखाम और सामान्य बीमारियां दूर हो जाएंगी और आपके शरीर में फैलने वाले संक्रमन खत्म हो जाएगा क्योंकि हम जॉगिंग और रनिंग तो घर में रहकर के जो आसन प्रणायम या एक्ससाइज हम कर सकते हैं सरीर को मजबुद बना सकते हैं तो हम घर रहके हम योग के माधियम से अपने सरीर को स्वस्तर रख सकते हैं और मांसिक रूप से भी हम मजबुद बन सकते हैं तो स्वस प्रणायम के लिए बहुत ही लाबदायक है और साथ ही हाट के लिए हम धनुरासन और तिरकॉन असन यह सहज जो प्रणायम है इसके साथ में आसन जो हैंगे इन्हीं कर सकते हैं और स्वस्त रह सकते हैं